तो दूस्तो अगर हम लोग बात करें तो Realme X7 सीरीज के निज़ार सब लोग कर रहे हैं तो फाइनली उसकी जो लाउंच डेट ना अलग-अलग सोर्से से कंफर हो चुकी और उसकी जो लाउंच डेट ना वो हो सकती है फोर्थ फैपरी अब ये Realme को ऑफिशल कंफर्म करना बाखी एपर लाउंच इवेंट के इन्वाइट अगरा की फोटोस हमारे सामने आच चुकी काफी सार लोग सोशल मीडिया पर शेयर कर चुकी है और X7 और X7 Pro फैबरी के फर्स्ट वीक में ही लाउंच होने वाले हैं काफी सही चीज है को एक अलग होगा बॉक्स के अंदर भी कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे निया कलर भी आप इंट्रूस हो सकता है और सौफ्टर में चेंजेस होंगे तो अगर आपने पहले कुसी रियल्मी X7 का कोई वीडियो अगरा देखा हो काफी सारी चीज आपको वैसे ही देखने तो यह बात हो आती है और इसी के साथ ही अगर हम बात करें सैमसंग के फोन के बारे वे तो गैलेक्सी A72 जी हाँ यह जो फोन है वो अल्रेडी सर्टिफिकेशन में पकड़ा जा चुका है उम्मीद थी थी कि A72 जो फोन है अब जन्वरी में रिलीस होगा लेकिन अब लग र जादा जल्दी समझ सकते हैं और इसी के साथ ही बात करें तो आप लोगो मौलूम है गौडजिला की मूवी आ रही थी वैल टेक्नी उस तो नहीं है यह लेकिन आप लोग के इता बता सकता हो कि गौडजिला वर्सेस कॉंग की मूवी का जो ट्रेलर है वो रिलीस हुआ था और यह जो मूवी आभी बहुत ही जल्दी आपको देखने को मिलेगी लेकिन इस फिल्म की खास बात यह रहेगी कि जो फिल्म है यह थेटर्स और जो HBO Max उनकी जो स्ट्रीमिंग सर्विस है वहाँ पर एक साथ रिलीस की जाएगी तो यह काफी साही चीज हो जाती है लेकिन अब देखने वाली बात होगी आगे कहानी क्या रहती है मतलब कि इंडिया में जो HBO Max से हो तो अवाइलेबल है नहीं तो इंडिया में जो लोग है अब लोग हो टेलीक्राम में वैसे चैनल जल्दी मिल जाएगी मेरे को लग रहा है तो यह भी एक बात हो जाती है और इसी के साथ ही बात कर तो जो Xbox की जो Life Gold Membership है ना मतलब ऐसा होता है Xbox के अंदर कि अगर किसी वो गेम वगरा खेलना है तो उसके अंदर क्या रहता था कि किसी को ऑल्लाइन मिल्टी प्लेयर गेमिंग खेलने है तो उसके पैसे देने पड़ते है Xbox में प्लेस्टेशन में और अभी क्य Xbox ने क्या किया था कि अपनी जो प्राइस है वो जादे इंक्रीज कर दे थी यानि कि Xbox ने जो Life Gold Membership प्राइसिंग है जिसके लिए लोग देते थे कि Online खिलने का पैसा था उसकी उन्होंने कीमत है जादा कर दी इस वज़े से लोग परेशान थे तो इसके बाद उन्होंने सार कि एक्स्ट्रा पैसा देना नहीं पड़ेंगे यानि कि free-to-play गेम्स आप online free में खेल सकते है उसके लिए आपको Xbox Live Gold Membership लेने के ज़रूरत नहीं है तो इस ट्रैक भी चीज़ों नोने करी है तो ये कच्छी बात है वैसे Xbox Live Gold के एक फायदा ये भी रहता है कि हर महीने और दो लोगों का जो heart होता है मतलब कि जिकाफिसार heart patients होते हैं जिनके अंदर आपको pacemaker देखने को मिलता है तो उनके साथ वो interferer कर रहा है max effect charging के लिए port बनोने बना है जिसमें आपको max effect attach होता wireless charging यूज़ करता है अब उसके अंदर से किस तरीके से EMF याने की electromagnetic field वगरा generate हो रहा है कोई EM waves वगर नेकल रही है जो कि अगर किसी नगर उपर वाली pocket में रखा तो pacemaker के साथ वो disturbance cause कर रहा है एक medical report आईए तो उसी साथ ही Samsung से रिलेड़े बहुत ही अच्छी न्यू सामना ही है वह है कि जो Samsung का upcoming आने वाले जो phones होंगे ना उनके अंदर जो नए Exynos के chip होंगे ना उनके अंदर आपको AMD का GPU देखने को मिलेगा यहां मतलब कि इसी साल ही आपको देखने को मिलेंगे Samsung के flagship level के भी कुछ सोल कर दिया Xbox को यानि की PlayStation 5 Xbox Series X लगबख साथ मी लांच होए थे लेकिन जो sales हुए न वह PlayStation 5 की almost double हो चुकी है as compared to Xbox 2020 के अंदर मैं बात कर रहा हूँ देखते आने वाले time में क्या रहता है लेकिन देखा तो PlayStation की जो demand है वो बहुत ही जादा है इससे निपटने के लिए production भी बह demand है आने वाले कुछ मेने के बाद जब demand stable हो जाएगी न अच्छे तरीके से मिल लगेंगे तब यह चीज़े शान्त होंगी हाला कि देखा जाए तो अभी जो PlayStation उसने आउट्सोल कर दिया Xbox को यह भी सही चीज हो जाती है और इसके साथ ही 4G Games related भी काफी interesting information पता चलिए वह है कि जो 4G Game है न उसके लिए मतलब registration तो चालू हुए गए थी लेकिन लोग का यह कहना था कि हमारे phone में नहीं चलता उस phone में चलता इस phone में नहीं चलता तो बात यह कि अभी जाओ 4G Game मतलब सर्च करो आप Play Store पे वहाँ पे आपको Android 8 या उसके उपर के जितने भी phones available हुए न शाम को या रात को अगर रिलीज हो जाता है 4G का गेम तो खल सुमय में आपको वीडियो बना के उसका gameplay वगरा भी दखाऊंगे exactly है कैसा क्योंकि इस गेम के बारे में actually मतलब क्या PUBG का killer है या completely separate game है क्या होंगी सारी कहानी काफी interesting things है हलाकि जो भी 4G है न वो भी दिखाऊंग तो देखते आने वाले समय में क्या रहता है और आगे बढ़के बात करें तो जो OnePlus 9 series है न उससे लेटर एक काफी interesting information बता चलेगी multiple phones तो आने वाले लेकिन display के अंदर भी आपको सभी phones के अंदर 120 Hz का refresh rate देखने को मिलेगा 144 Hz जिसके इम expectation कर रहे थे वो नहीं आने वाला है और 3.8 mm होने वाला है यह यह भी काफी सही चीज है इसके साथ ही पता चला है कि दोरोई phones का जो weight होगा वो 200 gram से कम होगा और snapdragon 888 देखने को मिलेगा और 65 watt की charging across the world आपको देखने को मिलेगी यह कुछ information है जो आपको OnePlus 9 series से related देखने को मिलेगी और इसके साथ ही finally जो information निकल के आ जा रहा है इसके जो senior VPA Lou VBing नाम है इनका वो इसको tease बगर करें लोगों से पूसे ने वो क्या देखना चाहते है लेकिन हो सकता है Redmi Note 10 series February and March तक आपको देखने को मिलेगी इंडिया के अंदर कहा जा रहा है Redmi Note 10 के अंदर आपको एक 5G वाला एक अच्छा chipset देखने को और यह हो सकता है शायद से आपका MediaTek Dimensity 800 series का processor 820, 800U काफी सारे processor हैं देखते हैं किस तरीके गर हैगा लेकिन हमें आपको बता सकता हूँ Redmi Note 10 series compete करेगी Realme 8 series के साथ तो दोनों का जो launch है वो आसपास समझ सकते हैं मतलब कि अगर आप लोगों को द्यान नहीं है तो Redmi Note 9 Pro, GoPro Max ज बहुत ही जल्दी फोन आने वाले हैं देखते हैं क्या रहता है अभी हम यहाँ पर कोई ऐसी over expectation नहीं करना चाते हैं हाला कि जो भी चीज़े मैं आपको clearly बता दूँगा लेकिन हाँ यह बाते हो जाती हैं देखते आने वाले time में क्या रहते हैं चलिए जाते हैं आप लोग अपरी वगरा में देखने को मिल सकते हैं लीक्स वगर आये थे मैंना अल्रेडी बता चुका हूं कि जैनुवरी में रिलीज होने वाला था लेकिन अभी तक कोई confirmation नहीं यह आ है मेरो लगता है कि Samsung एना एकदम से bump औरतेगी तो यह बात हो जाती है इसके सबसाद सवाल है कि इंटेल का डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ट कब आएगा इंटेल का डेडिकेटेड ड्राफिक का उमीद है कि मतलब पिछले साल शोकेस उनो ने किया था CS वगरा के अंदर में को लग रहा है कि इस साल वो शायद रिलीज वगरा करे तो काफी अची चीज होगी देखते है क कि इस तरीके कि आपको चीज़ें देखने को मलती है हाला कि कुछ भी होगा तो उसकी बार में मानेवाल से मैं आपको वीडियो बना के दिखाता रहूँगा तो दोस्तों आज के शो में पसंदे हैं अगर वीडियो गर आप लोग को पसंदा है तो लाइक कर लिए चैनल को स सब्सक्राइब कर लो थिंग दो गूट देखने की मैं आप सुन दो नेक्स वन में गुडबाई